हेलो फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स हाजिर हूँ आप सबके बीच एक नई वीडियो लेकर। सो पिछली वीडियो में हमने जो है muffarad जो पढ़े थे Aaza, सो उसमें सिर्फ दो ही पढ़े थे और बाकी के आठ Aaza भी बाकी हैं, एट, ठीक है, यानी कि टोटल दस Aaza muffaraf हैं। सो अब हम पढ़ेंगे रबात यानी कि लिगामेंट के बारे में। सो सबसे पहले है रबात और लिगामेंट, जिसको कहते हैं इंग्लिश में। सो इसकी तारीफ़ और फ़ायदे क्या हैं वो जानते हैं। तारीफ़ है कि रबात जो होते हैं ये एक सफ़ेद और लचकदार उज़ू हैं जो देखने और छूने में nerve की तरह होते हैं, यानी कि आसाब की तरह होते हैं, ठीक है। ये किसी उज़ू से बढ़कर किसी उज़ला तक या किसी हड्डी से या किसी हड्डी तक या किसी उज़ू से उज़ू तक होते हैं। किससे होते हैं? उज़ू से उज़ू तक होते हैं, यानी कि किसी organ से दूसरे organ तक या किसी बोन से किसी organ तक या फिर बोन से बोन तक होते हैं, ठीक है। पहली सूरत में इसको सिर्फ रबात कहते हैं और दूसरी सूरत में इसको रबात के साथ अकब भी कहते हैं, ठीक है। अब इसको अकब कमान की, अकब क्यों कहते हैं? क्योंकि अकब जो होता है वो कमान के तांत की तरह होता है, जो कमान पर तनी हुई एक रस्सी होती है, ठीक है, जो तीर कमान होता है उस पर जो तनी हुई एक रस्सी होती है उसकी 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 तरह इसको कहा जाता है। अकब इसलिए कहा जाता है क्योंकि रबात इसलिए कहते हैं कि ये एक उज़ू को दूसरे उज़ू से बांधता है या जोड़ता है, ठीक है, एक उज़ू से दूसरे उज़ू को जोड़ता है, जिसकी वजह से जॉइंट वगैरह बनते हैं। अब इसके फ़ायदे क्या हैं, फ़ायदे देख लेते हैं। रबात का एक खास फ़ायदा यह है कि एक हड्डी को दूसरी हड्डी के साथ बांधता है, ठीक है, जिससे जॉइंट की सूरत पैदा होती है, यानी कि जॉइंट बन जाते हैं, पहले भी मैंने बता दिया, ठीक है। रबात का एक फ़ायदा यह है कि रबात और आसाब दोनों मिलकर रेशा रेशा और शाखों में तकसीम हो जाते हैं, जिससे क्या एक खानादार जाल सा बन जाता है और फिर इन खानों में जो है गोश्त भर जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, गोश्त भरने की वजह से organ बन जाते हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि ये जो लिगामेंट हैं, लिगामेंट और आ, हमारी nerve दोनों क्या है फैल जाते हैं शाखों में, और क्या है बारीक बारीक शाखों में फैल जाते हैं, ब्रांचेस में बढ़ जाते हैं और एक जाल सा बना लेते हैं जिसके अंदर क्या है गोश्त भर जाता है, और गोश्त भरने के बाद क्या होता है उसके अंदर जो है वो क्या है एक organ की शक्ल इख्तियार कर लेता है, वो organ बन जाता है, ठीक है। और इसका एक फ़ायदा ये है कि वतर की साख्त में भी रबात शामिल होते हैं, यानी कि जो टेंडन्स होते हैं, Tendon की जो स्ट्रक्चर है उसमें भी जो है आ, हमारे ये लिगामेंट जो है शामिल होते हैं। जब रबात यानी कि लिगामेंट और आसाब यानी कि nerve के रेशे आपस में मिलकर बढ़ जाते हैं तो वतर यानी कि Tendon बन जाता है, ठीक है। झिल्लियों की बनावट में भी रबातात शामिल होते हैं, यानी कि जो मेम्ब्रेन होती हैं बॉडी में, तो मेम्ब्रेन में भी जो है, मेम्ब्रेन के बनने में भी लिगामेंट शामिल होते हैं। फिर बाज़ झिल्लियाँ तो सिर्फ रबात से यानी कि लिगामेंट से बनी होती हैं और बाज़ झिल्लियाँ रबात और आसाब यानी कि nerve से, लिगामेंट और nerve दोनों से मिलकर बनती हैं, ठीक है। शराइनों और वरीदों की साख्त में भी रबात और जौहर काफ़ी मिकदार में शामिल होते हैं। जो हमारी आर्टरीज और veins है उनके स्ट्रक्चर में भी ये हिस्सा लेते हैं, ठीक है, वो उसमें भी बने होते हैं। तो ये हो गए लिगामेंट के फ़ायदे। नेक्स्ट देखते हैं, सो गाइज अब है nerve. Nerve क्या है, आ, इसकी तारीफ देख लेते हैं nerve की। सो nerve क्या है, सफ़ेद और लचकदार उज़ू है, ठीक है। सफ़ेद और लचकदार Aaza में जो Aaza है, ये सफ़ेद और लचकदार Aaza है जो मुड़ने में नरम और मगर टूटने में क्या है बहुत सख्त होते हैं, यानी कि मुड़ तो जाते हैं आसानी से। जैसे एक आप धागा ले लें, उसको जैसा मोड़ेंगे तो मुड़ जाएगा, लेकिन मजबूत धागा है वो खींच के तोड़ेंगे तो टूटेगा नहीं। तो उसी तरह से होते हैं, धागे की तरफ बारीक बारीक मुड़ तो जाएंगे आसानी से, नरम होते हैं लेकिन टूटेंगे नहीं आसानी से, ठीक है। ये दिमाग या हरा मग़ज़ से पैदा होते हैं, जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड है वहाँ से और दिमाग से ये जो है पैदा होते हैं। इन्हीं की वजह से क्या है Aaza में एहसास और हरकत की कुव्वत पैदा होती है, यानी कि सेंसेशन का जो सिस्टम है वो nerve ही करती है सेंसेशन का हमारी बॉडी में, ठीक है। दिमाग से शुरू होने वाले आसाब दिमागी और हरा मग़ज़ से शुरू होने वाले नखाई कहलाते हैं, ठीक है। आसाब और दिमाग का जौहर बुनियाद मादा अपनी नौइयत के लिहाज से एक ही होता है, यानी कि जो nerve होते हैं उनकी स्ट्रक्चर में और दिमाग के स्ट्रक्चर में जो है जो उनका बेस, जो बुनियादी या कह सकते हैं बेसिक जो एलिमेंट है, मतलब जिस चीज़ से मिलकर बने हैं, तो दोनों सेम ही हैं, ठीक है। लेकिन दोनों में थोड़ा सा फ़र्क होता है, ठीक है। इन दोनों में बस इतना फ़र्क है कि आसाब सख्त होते हैं और दिमाग क्या है नरम होता है, ठीक है। सो ये इसके इसकी तारीफ़ हो गई है। अब इसके फ़ायदे क्या है, फ़ायदे भी जान लेते हैं। तो आसाब के फ़ायदे क्या हैं, इनका ख़ास फ़ायदा ये है कि इनकी वजह से क्या है बदनी Aaza में एहसास और हरकत की कुव्वत पैदा होती है, जैसे कि मैंने पहले भी बता दिया कि सेंसेशन का काम करते हैं nerve, ठीक है। आसाब और हरकत, आसाब क्या है, हरकत का मरकज़ और सरचश्मा अगर दिमाग है, यानी कि जो हमारे एहसास और हरकत का, एहसास और हरकत का, यानी कि हमारी जो एहसास है यानी कि सेंसेशन है और बॉडी का जो मूवमेंट है वो nerve की वजह से हो रही है। इसका मरकज़ जो है मेन मेन जो चीज़ है, ठीक है, यानी कि इंजन जिसको कहते हैं, मेन चीज़ जो है मरकज़ जिसको कहते हैं सरचश्मा। अगरचे दिमाग और नखा है, हरा मग़ज़ जिसको कहते हैं, यानी कि स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन है, लेकिन दिमाग और नखा और दूसरे Aaza के दरमियान आसाब की मखसूस डोरियाँ जो होती हैं, जिनसे क्या है इन दोनों के दरमियान असबी ताल्लुक पैदा हो जाता है, यानी कि दिमाग और हमारा जो दिमाग है ब्रेन, वहाँ से स्पाइनल कॉर्ड से जो nerve निकलते हैं वो क्या है दूसरे organ तक जाते हैं और उससे जो है एक कॉन्टैक्ट बनता है ब्रेन तक एक organ का, ठीक है, जिससे क्या है ये सेंसेशन का और मूवमेंट का काम जो है दिमाग आसानी से कर पाता है, ठीक है। इनका एक फ़ायदा यह है कि जब ये गोश्त के साथ मिल जाते हैं तो इनकी वजह से क्या है गोश्त में मजबूती आ जाती है, जो हमारे मसल्स हैं उसमें क्या है मजबूती आती है उसके साथ मिलकर। इनका एक फ़ायदा ये भी है कि ये उज़लात यानी कि जो मसल्स हैं उनके साथ और Tendon और मेम्ब्रेन और कुछ दूसरे Aaza की जो स्ट्रक्चर हैं, दूसरे organ के जो स्ट्रक्चर हैं उसमें भी शामिल होते हैं। तो ये बात हो गई nerve की, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं। सो अब है मेम्ब्रेन यानी कि अगशिया या गिशा, ठीक है। तो अगशिया गिशा की जमा है, यानी ये सिंगल को कहेंगे गिशा और बहुत सारी मिला के, ठीक है, उसको कहेंगे अगशिया यानी कि मेम्ब्रेन्स, या एक को कहेंगे मेम्ब्रेन, ठीक है। तो इसमें क्या है, झिल्ली एक ऐसा उज़ू है यानी कि मेम्ब्रेन एक ऐसा organ है जिसकी साख्त में सिर्फ असबी या सिर्फ रबाती, असबी बोले तो nerve वाले, रबाती बोले तो लिगामेंट, या फिर दोनों किस्म के रेशे शामिल होते हैं, ठीक है। Nerve वाले या लिगामेंट वाले दोनों में से कोई सा एक एक, एक होगा या दोनों मिला के होंगे, ठीक है। ये बारीक और पर, बारीक और परत की तरह चौड़ी होती हैं जो दूसरे Aaza को सतहों के अंदर रबात से ढांकती हैं, ठीक है। तो ये इसके जो है इसके बारे में हो गया। अब क्या है, झिल्लियों की कुछ किस्में हैं, ठीक है, उनके अफ़ाल के हिसाब से, उनके फंक्शन के हिसाब से जो है उसकी किस्में होती हैं। सो किस्मों में क्या है, सबसे पहले क्या होता है, रबाती झिल्लियाँ होती हैं, ठीक है, कौन सी होती है, रबाती यानी कि ligaments से बनी हुई होती हैं, ठीक है। इनके नाम याद कर लो, इतने ज़्यादा खास इंपॉर्टेंट नहीं है, ज़्यादा नहीं पूछा नहीं जाता, तो नाम नाम खाली याद कर लो आप, ठीक है। रबाती झिल्लियाँ होती हैं, उसके बाद क्या है, उरूकी झिल्लियाँ होती हैं, और उसके बाद क्या होता है, गिशा या गिशाई या माई कहते हैं, गिशाई माई झिल्लियाँ होती हैं। उसके साथ साथ क्या असबी झिल्लियाँ होती हैं जो nerve से बनी होती हैं, गिशाई मुफस्सिली होती हैं, मुफस्सिल बोलते हैं जोड़ों को, यानी कि जॉइंट पर जो होती हैं मेम्ब्रेन्स, उनके बारे में बात है, ठीक है। और उसके बाद है गिशाए मुखाती, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रख लेना। गिशाए मुखाती आपको काम आएगा और आगे भी जो है आपको पढ़ने के लिए मिलेगा। गिशाए मुखाती क्या है, म्यूकस मेम्ब्रेन को बोलते हैं गिशाए मुखाती, ठीक है। तो ये हो गया इसके टाइप्स के बारे में, ठीक है। अब देखते हैं इसके फ़ायदे क्या हैं। तो झिल्लियों का बड़ा फ़ायदा यह है कि ये एक उज़्व पर क्या है अस्तर बनाती हैं, इसकी शक्ल को अपनी असली हालत पर, हैयत पर बाकी रखती हैं, जिसे जैसे कि दिमाग की झिल्लियाँ, जिनकी वजह से क्या दिमाग अपनी शक्ल पर कायम रहता है, उसके इनके स्ट्रक्चर को बिगड़ने से, ख़राब होने से रोकती हैं organ के, ठीक है। इनका एक फ़ायदा यह है कि ये जिस उज़्व पर अस्तर बनाती हैं उसे किसी दूसरे उज़्व के साथ बांध कर लटका देती हैं, जैसे कि गुर्दे यानी कि जैसे हमारी किडनीज़ हैं, बारीतून, ठीक है, यानी कि पेरिटोनियम के ज़रिया हमारी जो गुर्दे यानी किडनीज़ हैं, ठीक है, वो बारीतून जो है हमारी पेरिटोनियम उसकी रीढ़ से लटका देती है, ठीक है। उसके ज़रिए क्या है, रीढ़ जो है हमारी हड्डी पीछे की उससे लटका देती है। इसी तरह मैदा, जिगर, तिहाल, कल्ब और फेफड़ों वगैरह की झिल्लियाँ भी इन Aaza को अपनी जगह कायम रहने में मदद करती है। यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन क्या करती है, हमारी जितने बॉडी के organ हैं, अब हम उल्टे भी हो जाए तो वो organ जो है अपनी जगह पर रहते हैं, आड़े टेढ़े कैसे भी हो जाए वो organ कहीं नहीं जाते। क्यों? क्योंकि म्यूकस मेम्ब्रेन उनको अच्छी तरह से पकड़ के लटका के जोड़ के रखी है, अच्छे से चिपकाए हुए हैं, ठीक है। तो इसका बहुत खास फायदा होता है मेम्ब्रेन का, ठीक है। अब एक और फायदा क्या होता है इसका, बाज़ Aaza जिनमें किसी कुदरती मसलहत की सख्त कुव्वत हसास बिल्कुल नहीं होती है या बहुत कम होती है, यानी कि उसके अंदर जो है सेंसेशन बहुत कम होता है, कुदरती मसलहत होती है, उसके अंदर कुछ ना कुछ खास बात होती है, ऐसे Aaza पर एक हसास झिल्ली अस्तर बनाती है, यानी कि जो असबी झिल्ली होती है, ठीक है, असबी झिल्ली जो nerve वाली होती है वो उसके अंदर जो है बाहर से जो है एक कवर बनाती है, ठीक है, क्योंकि ताकि उसके अंदर सेंसेशन पैदा हो जाए, ठीक है, असर बनाती है, जिसकी वजह से क्या उन Aaza में एक हसास सतह बन जाती है, जैसे कि फेफड़े होते हैं हमारे, जैसे कि उन्होंने बताया कि लंग्स हैं, ठीक है, और जिगर यानी कि लीवर है, तिहाल यानी कि हमारा स्प्लीन है, और गुर्दे यानी कि किडनीज वगैरह की झिल्लियाँ असल Aaza के मुकाबले ज़्यादा हसास होती हैं, यानी कि सेंसिटिव होती हैं, ठीक है। फिर एक फ़ायदा क्या होता है, बाज़ झिल्लियाँ नरम और सख्त Aaza के दरमियान हामिल होती हैं, ठीक है, हाइल हो जाती हैं, जिसके वजह से क्या है नरम उज़ू सख्त उज़ू की सख्ती से कोई नुकसान नहीं पाता है, जो कहते हैं प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करने का काम करती हैं। दिमाग की दोनों झिल्लियाँ जो होती हैं, जो हमारे दिमाग की झिल्लियाँ हैं वो हमारी क्या है, दिमाग की जो खोपड़ी की हड्डियाँ हैं उनके दरमियान में होती हैं। जो हमारी खोपड़ी की हड्डी है उसके और हमारे दिमाग के बीच में दो मेम्ब्रेन्स हैं, तो वो क्या है हम हमारे दिमाग को जो है हड्डी से प्रोटेक्ट करती हैं ताकि हड्डी से कोई नुकसान ना पहुँचे ब्रेन को, ठीक है। इनका एक फ़ायदा यह है कि जिस उज़ू पर झिल्ली अस्तर बनाती है उसको दूसरी आफात से बचाती है, जैसे कि मरी यानी कि हमारी ईसोफेगस, मरी बोलते हैं ईसोफेगस को, मैदा यानी कि स्टमक, और कस्बतुर रिया की झिल्लियाँ यानी कि जो लंग्स के ऊपर जो है प्लूरा है चढ़ी हुई, ठीक है, उसके बारे में बात हो रही है। इन झिल्लियों की अंदरूनी सतह पर गिशाए मुखाती यानी कि म्यूकस मेम्ब्रेन का अस्तर यानी कि कवर होता है, और बैरूनी सतह पर गिशाई गिशाए माई का अस्तर होता है, ठीक है। तो ये फ़ायदे इसके हो गए। आपको ज़्यादा फ़ायदे याद रखने की जरूरत नहीं है, तीन दो तीन फ़ायदे आपने खास खास याद रख लिए तो बस काफ़ी हैं। तो ये हो गई गिशा की बात। नेक्स्ट देख लेते हैं।
सो गाइज अब है मसल्स यानी कि लहम जिसको कहते हैं, ठीक है। तो ये गोश्त भी कहते हैं इसको। तो इसकी तारीफ क्या है, ये एक ऐसा उज़ू है यानी कि ऐसा organ है जो Aaza मुफर्रदा के दरमियान के जो खिलाओ खिलाओ और शिगाफ़ों को भरता है, जो खाली जगह है, ठीक है, Aaza मुफर्रदा के बीच में और शिगाफ है यानी कि जो सुराख हैं वहाँ पर जो है उनको जो है खाली जो जगह होती है उनको भरता है, ठीक है। तो ये हो गई मसल्स की बात। अब इसके बहुत सारे टाइप हैं जो आपको नीचे यहाँ पर दिख रहे हैं। तो लहम उजली वो होता है जो वो गोश्त है जो उजलात के अंदर पाया जाता है और जिसका खास काम क्या होता है, हरकत देना होता है। जो हमारा स्केलेटन हड्डियों के ऊपर जो गोश्त होता है उसकी बात चल रही है। तो ये होगा लहम गदूदी गद्दी, ठीक है। तो ये कौन सा होता है गदूदी, ये ये वो लहम है जो आ, हमारे जो ग्लैंड्स हैं तो ग्लैंड्स में होता है, ठीक है। और इसमें से क्या है, एक रुतूबत खारिज होती है, यानी कि हमारे जो हार्मोन्स रिलीज होते हैं वो इनसे होते हैं, ठीक है। लहम असनानी यानी कि मसूड़ों की बात चल रही है, गम्स जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ये क्या कहते हैं हमारे दांतों का न्यूट्रिशन में हेल्प करते हैं, न्यूट्रिशन मिलने में हेल्प करते हैं, तो उसको लहम असनान बोला है। उन मसूड़ों के जो जो गम्स का जो मसल्स है उनको अतिबा ने क्या लहम असनान बोला है। लहम रिया ये फेफड़ों का जो होता है, ठीक है, जो हमारे लंग्स हैं उनकी मसल्स के बारे में बताया है, ठीक है। लहम कल्बी यानी कि जो कार्डियक मसल्स हैं जिसको क्या बोलते हैं हमारे हार्ट की मसल्स हैं उसके बारे में बताया। लहम कब्दी यानी कि हमारे लीवर की जो मसल्स हैं, ठीक है। लहम खुसियतेन जो हमारे टेस्टिस की मसल्स हैं, ठीक है, इनसे क्या होता है मादा मनविया रिलीज होता है। मादा मनविया बोलते हैं सीमन यानी कि स्पर्म जो निकल के आते हैं वो यहाँ से आते हैं, लहम इस खुसियतेन से। लहम सदसीन इनसे क्या होता है दूध बनता है, दूध, लहम सदसीन से दूध बनता है, ठीक है। आपको जरा मैं दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे है लहम रिया यानी कि लंग्स वाली मसल्स, लहम कल्ब यानी कि हार्ट वाली, लहम कब्दी यानी कि हमारे लीवर वाली मसल्स, लहम खुसियतैन यानी कि हमारे टेस्टिस वाली मसल्स हैं जिनसे क्या है सीमन रिलीज होता है। लहम सदसीन ये क्या होती है, इनसे दूध बनता है औरतों के अंदर, ठीक है। लहम सदसीन ये वो मसल्स हैं, ठीक है, इनसे दूध बनता है। और उसके बाद यहाँ पे इन्होंने बताया है कि लहम जो होता है जहाँ कहीं भी जहाँ कहीं भी गोश्त जहाँ कहीं भी हो, चाहे वो उजली हो या गद्दी, ठीक है, वो उजली हो या गद्दी हो, कोई सा भी हो, ठीक है, झिल्लियों के अंदर और रबाती रेशों के खानों में भरा हुआ होता है। तो ये बात हो गई इनकी। अब देखते हैं इसके फ़ायदे। सो गाइस यहाँ पे लहम उजली के फ़ायदे और लहम गद्दी के फ़ायदे, दो फ़ायदे यहाँ पे बताए गए हैं। सो इन दो के बारे में पढ़ना है हमको। लहम उजली के फ़ायदे क्या हैं, यानी कि हमारे जो स्केलेटल मसल्स हैं जो बोन्स के ऊपर ज़्यादातर होती हैं, ठीक है, और और भी कई जगह पर होती हैं बॉडी में, तो उनके बारे में क्या है, उनके क्या फ़ायदे हैं वो यहाँ पर बताए गए हैं। सो, सबसे पहला फ़ायदा है इसका इसका खास फ़ायदा है कि Aaza को हरकत देता है, ठीक है। क्या करता है, Aaza को हरकत देता है और इसी के साथ क्या है बदन को गर्म रखती हैं, ये ये मसल्स क्या है बदन को गर्म रखती हैं, ओके। और साथ ही साथ क्या है <clears throat> जो उसको जो है इकट्ठा करती हैं और मुंतशिर यानी फैलने से बचाती हैं, जो organ है उसको फैलने से बचाती हैं यानी कि रोकती हैं। अब गोश्त क्या करता है, मुख्तलिफ Aaza के उन रखों और खलाओं को भरता है जो Aaza के दरमियान होती हैं, ठीक है, जो खाली जगह होती है Aaza के दरमियान उनको भरता है, जिससे क्या है Aaza की यानी कि organ की पोजीशन महफूज रहती है, वो पोजीशन जो है उसकी बनी रहती है, ठीक है। और गोश्त बाज़ Aaza के बैरूनी आफात यानी कि और तकलीफ से और बाज़ नरम व नाजुक Aaza को सख्त Aaza के नुकसान से बचाता है, क्योंकि ये नरम और सख्त Aaza के दरमियान में हाइल होता है, यानी कि जो हमारे जो सख्त organ है, ठीक है, उनसे जो है यानी कि जैसे बोन वगैरह हैं उनसे जो है जो नरम Aaza है हमारे नाजुक Aaza हैं तो उनको जो उनसे जो है बचाता है Aaza ये, ठीक है। बाज़ Aaza के लिए गोश्त एक फ़र्श और नरम गदीले का काम देता है, फ़र्श का और गदीले का काम देता है, यानी कि जैसे गादी होती है, गद्दा भी कहते हैं कभी कभी उसको, तो उसका काम देता है, ठीक है, गोश्त यानी कि लहम। जैसे कि हम बैठते हैं तो बैठने में और बैठने बैठते टाइम जो हमारी ये जो रानों की यानी कि थाई जो है हमारी, ठीक है, जांग जिसको कहते हैं, इसमें जो है इसकी जो मसल्स हैं जो उसको जो है ना बोन को जो है फर्श का काम करती हैं, इनके गदीले का काम करती हैं, ठीक है। गोश्त की वजह से Aaza की शक्ल व सूरत में खूबसूरती पैदा हो जाती है। चुनांचे क्या होता है इसी तरह से जो ट्यूबरक्लोसिस के पेशेंट होते हैं उनमें क्या है मसल्स वीक कमज़ोर हो जाती हैं और कम हो जाती है, मसल्स कम हो जाता है गोश्त उनके अंदर, तो इसकी वजह से जो है उनकी शक्ल डरावनी सी हो जाती है और बहुत बेकार शक्ल हो जाती है कभी कभी, ठीक है। गोश्त क्या है बैरूनी गर्मी और सर्दी को बदन के अंदर दाखिल होने से रोकता है। बाहर से जो मौसम की गर्मी और सर्दी होती है उससे जो है अंदर जाने से, ज़्यादा गर्मी और ज़्यादा सर्दी से रोकता है अंदर जाने से, ताकि हमारा बदन जो है बचा रहे। अब लहम गदूदी के फ़ायदे क्या हैं, यानी कि जो ग्लैंड होते हैं बॉडी के अंदर उनके फ़ायदे क्या हैं। अब ये क्या है किसी भी नस्ल को बचाने के लिए जो है काम आते हैं लहम गदूदी, यानी कि अब जैसे कि टेस्टीज़ के मसल्स हैं, ठीक है, बॉडी के अंदर जितने भी ग्लैंड हैं उनकी बात चल रही है यहाँ पे, उनकी मसल्स की बात चल रही है। अब टेस्टीज़ के जो मसल्स हैं वो क्या करेंगे, मादा मनविया को सीमन को रिलीज़ करते हैं, जिससे कि जो है जो नस्ल है चलती चली जा रही है, नस्ल नस्लें जो है बढ़ती हैं, नस्ल ख़त्म नहीं होती है। तो इसका एक फ़ायदा ये होता है। जैसे कि और लेडीज़ में जो है ओवरीज होती हैं, ठीक है, और मेमरी ग्लैंड होते हैं ब्रेस्ट के, तो वो सब इसमें काम आते हैं। इसी के साथ साथ क्या है बॉडी के और दूसरे ग्लैंड्स हैं बॉडी के अंदर जो वो क्या काम करते हैं कि हार्मोन्स को रिलीज़ करते हैं, जिससे कि इंसान जो है इसकी ज़िंदगी जो है हयात जो है बाकी रहती है। कुछ ऐसे और ऐसे हार्मोन भी हैं कि अगर वो अपना हार्मोन रिलीज़ करना बंद कर दें तो सेकंडों के अंदर इंसान की मौत होती है, कुछ सेकंडों के अंदर ही। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लहम गदूदी के फ़ायदे हैं इसके, ठीक है। तो और जैसे कि सलाइवरी ग्लैंड है जो हमारे मुंह के अंदर सलाइवा रिलीज़ करते हैं, तो ये इसके फ़ायदे होते हैं। तो अब नेक्स्ट देखते हैं, ये हो गए। सो गाइज अब है fat, यानी कि शहम या मुमीन जिसको कहते हैं, शहम व मुमीन कहते हैं, चर्बी भी कहते हैं और रवाज भी कह, कहते हैं। ओके, अब ये क्या है, ये एक सफ़ेद और इंतहाई नरम उज़ू है, सफ़ेद और इंतहाई नरम उज़ू है, ठीक है, जिस जिसमें क्या है, इसके अंदर रोगनी मादा भरा होता है, ऑयल भरा हुआ होता है जिसके अंदर, ठीक है। ये ज़्यादातर झिल्लियों और आसाब यानी कि जो मेम्ब्रेन रहती हैं और nerve रहती हैं उन पर पाई जाती हैं, ठीक है। तो ये हो गई इसकी तारीफ़। अब देखते हैं इसके फ़ायदे क्या हैं। तो शहम के फ़ायदे क्या हैं? इसके फ़ायदों का ताल्लुक ज़्यादातर उस रोगनी मादे से है जो इसके खानों में ज़ख़ीरे के तौर पर जमा रहते हैं, यानी कि जो ऑयल इसके अंदर भरा हुआ रहता है, इसके जो छोटे छोटे खाने रहते हैं fat के, उसके अंदर जो ऑयल भरा हुआ रहता है, तो उससे जो है उससे फ़ायदा हासिल होता है हमको, ठीक है। तो अब क्या होता है, जो ऑयल रहता है, अब ऑयल जो है गर्म गर्मी अपने अंदर ले लेता है ये, ठीक है। ये fat क्या है अपने अंदर गर्मी को जमा कर लेता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जैसे कि आपने देखा बाहर भी अगर हम ऑयल को जलाएंगे तो ऑयल एकदम आसानी के साथ जल जाता है। इसी तरह से क्या है बॉडी के अंदर भी यही होता है कि ऑयल जो है जरा सी गर्मी पाकर जो है एकदम से fat जो है जल जाता है, ठीक है, उसके अंदर गर्मी जो है इकट्ठा हो, हुई हुई होती है, ठीक है। और बदन के हज़म इस्तिहाला के अमल में बदनी हरारत मददगार होती है। अब जो बॉडी के जो मैंने पहले भी बताया कि बॉडी में जो है गर्मी जो होती है ख़ास काम करती है किसमें, बॉडी के जो है डाइजेशन में, ठीक है। तो क्या है इस वजह से क्या है चर्बी भी एक हज़म इस्तिहाला में मदद करती है, क्योंकि ये अपने अंदर जो है हरारत को है ले लेती है, ठीक है।
चर्बी में एक ख़ास किस्म की लजूजत यानी कि लेसपन होती है, इसीलिए इसमें क्या है, जो हरारत पैदा होती है वो देर तक इसमें महफूज रहती है, ठीक है, देर तक क्या है इसमें महफूज रहती है। गोश्त की तरह चर्बी भी Aaza की शक्ल व सूरत में हुस्न और खूबसूरती पैदा करती है। जैसे कि गोश्त खूबसूरती के लिए ख़ास काम करता है, वैसे ही क्या fat भी काम करता है खूबसूरती के लिए, ठीक है। गोश्त ही की तरह ये Aaza को बैरूनी हरारत और बरूदत यानी कि गर्मी सर्दी की तकलीफ से और दूसरे बैरूनी सदमात से बचाती है, यानी कि बाहर की जो गर्मी और सर्दी है उससे महफूज रखती है, जैसे गोश्त महफूज रखता है। इसके अलावा नेक्स्ट देखते हैं। सो गाइज अब है veins. veins की तारीफ क्या है? veins यानी कि इसको उर्दू में वरीद भी कहते हैं, ठीक है, औरीदा भी कहते हैं और वरीद भी कहते हैं, ठीक है। ये एक ऐसा मुफर्रद उज़ू है जिसकी साख्त में अज़बी रेशे ज़्यादा होते हैं। ये लंबाई में बढ़ता है, नाली दार होता है, जिगर से निकलता है और साकिन रहता है, यानी कि ये शरियानों की तरह तड़पता नहीं है, यानी कि जैसे arteries हमारी तड़पती हैं वैसे ही तड़पता फड़कता नहीं है। इसी वजह से क्या है, वरीद को उरूक़ साकिना या खामोश रगें भी कहा जाता है। और इसके फ़ायदे क्या हैं? फ़ायदा तो आपको मालूम ही होगा। फ़ायदों में क्या है, सबसे मेन फ़ायदा इसका यही है कि जो आ, हमारा जो ब्लड रहता है, आ, जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो रहता है उसको जो है वापस लेकर आता है कल्ब तक, यानी कि हमारे हार्ट तक। तो ये इसका काम होता है veins का। ओके, तो ये बात हो गई veins की, इसका यही काम है और ज़्यादा कुछ नहीं है। शरियानों का देख लेते हैं। तो गाइज अब है शरियाने। तो शरियाने क्या होती हैं, यानी कि इनको शरियान, शराइन या फिर शरियान भी कहते हैं। ये arteries होती हैं, ठीक है, इनको क्या कहते हैं, arteries कहते हैं वो इंग्लिश में, ठीक है। ये भी क्या है, वरीदों की तरह होती हैं। इनकी तारीफ क्या है, ये भी एक वरीदों की तरह होती है, यानी कि दोनों का बुनियादी मादा और साख्त, यानी कि इनको जो बुनियादी बेसिक मादा एलिमेंट है वो एक ही है, सेम है, इनका स्ट्रक्चर भी सेम है, ठीक है। बस इतना फर्क है कि शरियाने और वरीदों के मुकाबले क्या है, दबेज होती हैं और ये कल्ब से उगती हैं। जो arteries रहती हैं वो कल्ब से निकलती हैं, जबकि वरीदें जो है हमारी veins जो रहती हैं वो जिगर से यानी कि हमारे लीवर से निकलती हैं। ये लंबाई में बढ़ती हैं और नालीदार होती हैं, देखने और छूने में उसबाई होती हैं, यानी कि nerve की तरह होती हैं छूने में और देखने में, ठीक है। इनमें हर वक्त इनकबाज़ और इनबसात यानी कि फैलना और सुकड़ना चलता रहता है, ठीक है। इनकी हरकत होती रहती है, जिसकी वजह से क्या इनको उरूक़ ज़ारबा या तड़पने वाली रगें भी कहा जाता है, ठीक है। शरियानों को इस मुसलसल हरकत को अतिब्बा ने नब्ज़ कहा है, यानी कि नब्ज़ जो चलती है वो यही है, arteries जो है, ठीक है। और इसके फ़ायदे क्या है आपको मालूम ही है, इसके फ़ायदे बताने की ज़रूरत ही नहीं है कि क्या होता है, पूरी बॉडी में बॉडी जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो arteries के जरिए होता है, जो हमारे हार्ट से होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट एक चीज़ और है। सो गाइज हमारा एक ये रह गया था टेंडन्स, यानी कि जिसको वतर या औतार भी कहते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या है, ये क्या होता है, ये एक ऐसा उज़ू है जो असब से मिलता है, मिल असब से मिलता जुलता होता है, जो हमारे nerve रहते हैं उनसे मिलता जुलता है, ये इसकी तारीफ है, ठीक है। और बहुत से उजलात में एक ऐसा हिस्सा जो बहुत सी मसल्स आपने देखे होंगे, ऐसे एक, एक हिस्सा तो पूरा एकदम सुर्ख रंग का गोश्त होगा, ठीक है, और दूसरा हिस्सा क्या होता है एकदम वाइट होता है, जो मसल्स के एक किनारे पर होता है, कभी कभी दूसरे किनारे पर होता है, वही क्या है वो नस यानी कि Tendon कहलाता है, ठीक है। तो वो Tendon होते हैं वाइट वाइट कलर के होते हैं, एकदम सख्त होते हैं, और वो क्या है अपना रेशे जितने भी होते हैं उनकी जो ब्रांचेस होती हैं पूरी अंदर मसल्स के अंदर घुसी हुई रहती हैं अंदर तक, ठीक है। तो उनको जो है ये होता है। इसी के साथ साथ इसमें क्या रहता है, जो लिगामेंट और nerve रहते हैं वो दोनों जो है इसमें जो है हिस्सा लेते हैं इसके स्ट्रक्चर में, और इसमें जो है लिगामेंट के रेशे ज़्यादा होते हैं और जो हमारे nerve रहते हैं उसके जो रेशे कम नज़र आते हैं, कम होते हैं, ठीक है। और इसके फ़ायदे की बात की जाए तो इसका फ़ायदा ये है कि ये Aaza के ख़ास तौर पर भारी Aaza की हरकत में आसाब को सहारा देता है, जो Aaza की हरकत में सहारा देता है, ख़ास तौर से जो भारी Aaza होते हैं उनकी हरकत में जो है सहारा देता है, तो इसका फ़ायदा होता है। तो ये वीडियो यहीं पे स्टॉप करते हैं, बाकी नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे।